नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज की वीडियो में हम बात करेंगे एम्फेसिस कंपनी के बारे में। इस कंपनी में आज के दिन में एक अच्छा सा तेजी देखने को मिला है। क्या स्टॉक में आगे भी इसी तरीके से तेजी रह सकता है, क्या स्टॉक में अभी भी पोजीशन बना सकते हैं और इसका टारगेट आगे के लिए क्या रहना चाहिए, कंप्लीटली इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को एक बार जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर पहली बार आपने इस चैनल पर विजिट किए हैं, चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो विदाउट वेस्टिंग टाइम। अगर हम बात करेंगे एम्फेसिस कंपनी के बारे में, कंपनी किसी भी स्टॉक में आप पोजीशन बनाते हैं फ्रेंड्स, आपको फंडामेंटल एनालिसिस करना बहुत जरूरी है। फंडामेंटल एनालिसिस करके अगर आप अच्छा सा स्टॉक को पिक करते हैं तो बहुत अच्छा पैसे बनता है फ्रेंड्स। दूसरी चीज आपको मैं बताना चाहूंगा, आपको stock market में डेली डेली पैसे नहीं बनेगा, लेकिन अगर आप सही स्टॉक को सही टाइम पे बाय करेंगे तो बहुत अच्छा पैसे बनेगा। उसका बिल्कुल मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे बिल्कुल आपको एग्जाम्पल आपको बताना की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए, देखिए आपके सामने मैं लाइव प्रूफ बताता हूँ क्या stock market में कैसे पैसे कमाया जाता है। यहाँ पे आप आके देख सकते हैं हिंदुस्तान फूड, आपके सामने मैंने वीडियो बनाया था जो कि 2 अगस्त को, जाके देखिए यहाँ पे 2 अगस्त को कौन सा प्राइस पे चल रहा था फ्रेंड्स। एक छोटी सी कंपनी है लेकिन बहुत कुछ काफी सस्ती वैल्यूएशन पे आ चुका था, जो कि उसके साथ में और एक बहुत ब्यूटीफुल पैटर्न भी बिल्ड हो चुका था। तो उसी बेसिस पे मैंने यहाँ पे बताया कि ये स्टॉक में बहुत अच्छा पैसे बन सकता है, तो आप आके यहाँ पे जरूर देखिए। देखिए अभी अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे 477 के पास में स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा था, ठीक है ना। तो 477 से अभी कितना मंथ्स हुआ है, ओनली 3 टू 4 मंथ्स हुआ है। 3 टू 4 मंथ्स में क्या जबरदस्त रिटर्न देखने को मिला है। देखिए यहाँ पे अगर आप जाके देखेंगे तो अभी कौन सा लेवल पे चल रहा है हिंदुस्तान फूड। अभी देखिए यहाँ पे 2 तारीख को हमने बताया था कि यहाँ पे बहुत अच्छा सा तेजी आ सकता है, तो यहाँ पे 2 तारीख से लेके अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे कितना परसेंटेज का गेन है, 70% का गेन है। With in 4 month seven seventy percent का गेन है फ्रेंड्स। ये stock market ऐसे ही चलता है फ्रेंड्स। अगर आप सोचेंगे ना डेली डेली पैसे कमाने के लिए तो डेली डेली नहीं होता है। और उसकी दूसरी बात है, हम किसी भी लेवल पे बाई कर लेते हैं स्टॉक वहां से नीचे भी जा सकता है, उसके ऊपर अगर जाने के बाद देखेंगे तो यहाँ पे देखिए आप अगर यहाँ पे 25% प्रॉफिट निकल निकल जाते हैं तो ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन फिर से अगर आप होल्ड किए होते तो यहाँ पे इतना तक 63 डेज तक पैसा नहीं बना। लेकिन जब तेजी आया ना तो तुरंत देखिए कितना जबरदस्त तरीके से तेजी आया, कैसे पैसे बनता है। Stock market ऐसे ही काम करता है। तो आपको क्या करना है, किसी भी स्टॉक में कुछ ज्यादा एक्सपोजर नहीं देना है, एक सही ढंग के 3% तक का एक्सपोजर देना है और कंपनी अच्छा सा फंडामेंटल स्ट्रांग है कि नहीं उस चीज को चूज करना है, तो उसी हिसाब से आपको पोर्टफोलियो में लेके चलना है। अगर आप बिगनर है, ये सारी चीज सीखना चाहते हैं मेरे साथ में, बिल्कुल यहाँ पे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे एक छोटा सा हमारा ग्रुप में वहाँ पे ज्वाइन करके बढ़िया से आप सीख सकते हैं और जबरदस्त पैसा कमा सकते हैं। अगर आप साल का 30% सीजीआर के हिसाब से अपना पोर्टफोलियो ग्रो करते हैं ना तो बहुत जबरदस्त पैसे बनेगा, हर एक 3 साल में पैसे बनेगा फ्रेंड्स। आप यहीं से एग्जाम्पल से तो आपको पता चल रहा होगा, ठीक है ना। तो हमने कल भी एक स्टॉक के बारे में चर्चा किया था, तो वहां पे भी देखते देखते स्टॉक में वहां पे रॉकेट स्टार्ट हो गया, ठीक है ना।
तो अभी देखिए, अगर हम बात करेंगे एम्फेसिस कंपनी के बारे में, मैंने काफी दिन पहले भी इसका वीडियो बनाया था, लेकिन अभी अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे मुझे जो लगता है कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा बटन भी बन चुका है। और इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आज के दिन में अगर आप देखेंगे तो कुछ दिन पहले कल के डेट पे यहाँ पे 50 डेज का मूविंग एवरेज को यहाँ पे क्रॉस कर चुका था, जो कि ग्रीन कलर का लाइन है। लेकिन आज का दिन में अगर आप देखेंगे इंपॉर्टेंट जो कि 100 डे का मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग देखने को मिला है, ठीक है ना, ये बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन देखने को मिल रहा है। उसके साथ में ये जो सपोर्ट कर रहा है यहाँ पे एक बहुत बड़ा सा वॉल्यूम के साथ में आज के दिन में यहाँ पे सपोर्टिव देखने को मिला है, जो कि यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिला है। उसके साथ में अगर हम देखेंगे तो मुझे लगता है यहाँ पे इमीडिएटली आपको एक गेन भी दे सकता है। अगर आप इस चीज को ट्रैक करेंगे तो मुझे जो लग रहा है कि यहाँ पे इमीडिएटली आपको ये टारगेट अचीव भी हो सकता है, जो कि विद इन वन मंथ्स, ठीक है ना। अगर आप वन मंथ्स का टाइम पीरियड के लिए अगर आप swingtrade चूज करना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से यहाँ पे एक अच्छा सा अपॉर्चुनिटी है। क्यों अपॉर्चुनिटी है, उसके पीछे फंडामेंटल को हम स्टडी करना बहुत जरूरी है। अगर हम देखेंगे तो कंपनी का 40,000 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। देखिए, किसी भी स्टॉक में पोजीशन बनाते हैं ना, उसका फंडामेंटल एनालिसिस करना बहुत जरूरी है। यहाँ पे 40,000 करोड़ का मार्केट कैप है। उसी के साथ में आरओसी देखिए 27% का आरओसी देखने को मिल रहा है, जो कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। अगर आरओई के बारे में बात करेंगे 21% का आरओई है और डेट टू इक्विटी रेशियो देखिए इतना हाईली डेट कंपनी भी नहीं है, तो यहाँ पे 0.15 है, मतलब 15% का डेट टू इक्विटी रेशियो है। अगर स्टॉक का ऑल टाइम हाई की बात करेंगे 3660 स्टॉक का ऑल टाइम हाई है। स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है 2135 के पास में स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है, ठीक है। उसी के साथ में अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट को स्टडी करते हैं तो यहाँ पे जो सितंबर का क्वार्टर में 3520 करोड़ का कंपनी के पास में सेल्स देखने को मिला है, जो कि अब तक का सबसे हाईएस्ट सेल्स है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे ईयर ऑन ईयर के बेसिस पे, यहाँ पे दो हज़ार आठ सौ उनहत्तर करोड़ का था, तो यहाँ पे बहुत अच्छा सा ग्रोथ भी नजर आया। उसके साथ में अगर हम बात करेंगे नेट प्रॉफिट के बारे में, 418 करोड़ का कंपनी के पास में नेट प्रॉफिट देखने को मिला है, जो कि बहुत बढ़िया है और अब तक का सबसे हाईएस्ट नेट प्रॉफिट है। उसी के साथ में अगर चार महीने, चार क्वार्टर का, लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे 1570 करोड़ का कंपनी के पास में नेट प्रॉफिट देखने को मिला है, जो कि बहुत बढ़िया थे, बहुत बढ़िया से कंपनी अपना यहाँ पे नेट प्रॉफिट ग्रोथ हो रहा है। यहाँ पे देखिए 1073, ग्यारह सौ पचासी, उसके बाद में 1217, उसके साथ में यहाँ पे 1431, उसके साथ में 1570। अगर आप देखेंगे सेल्स के बारे में 7700, 8800, 9700, 11900, उसके बाद में यहाँ पे 13300। कंपनी का यहाँ पे सेल्स भी ग्रो हो रहा है, उसके साथ में नेट प्रॉफिट भी ग्रो हो रहा है। उसके साथ में कंपनी का अगर हम बैलेंस शीट को स्टडी करते हैं तो यहाँ पे कंपनी का जो रिजर्व है, रिजर्व अभी छह हजार सात सौ, six thousand seven hundred eighty nine crore का कंपनी के पास में रिजर्व है। अगर बोरोइंग के बारे में बात करेंगे, कंपनी के पास में बोरोइंग भी देखने को मिल रहा है, जो कि 1045 करोड़ का कंपनी के पास में बोरोइंग भी देखने को मिल रहा है, जो कि इतना बड़ा इशू नहीं है क्योंकि कंपनी के पास में रिजर्व बहुत बढ़िया है, जो कि 6700। उसके साथ में अगर हम प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे तो 55.7% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, एफआई के पास में 20% का होल्डिंग है और डीआई के पास में यहाँ पे 17.7% का होल्डिंग है। अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे रिटेलर के पास में देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे रिटेलर के पास में कितना परसेंट का होल्डिंग है, ओनली फाइव परसेंट का होल्डिंग देखने को मिल रहा है, जो कि इतना बड़ा होल्डिंग यहाँ पे रिटर्न पब्लिक के पास में देखने को नहीं मिल रहा है। कंपनी फ्रेंड्स थोड़ा सा वोलेटाइल अगर आप देखेंगे स्टॉक में थोड़ा बहुत करेक्शन होता है, लेकिन अगर हम देखेंगे तो इसका जो लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न है बहुत जबरदस्त पैसे कमा के दिया है, ऐसा छोटा मोटा बात नहीं है, ठीक है। अगर आप स्टॉक का लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न देखते हैं बहुत बढ़िया सा पैटर्न भी नजर आता है। तो उसी के साथ में कंपनी की डिविडेंड भी शानदार डिविडेंड देता है, 2.15 परसेंटेज का डिविडेंड है। 2% का डिविडेंड मतलब शानदार डिविडेंड हम इसको मान सकते हैं। जिस टाइम पर अगर हम swingtrading में हम अपना पोर्टफोलियो में लेके चलते हैं तो वहाँ पे डिविडेंड का फायदा भी हमें मिल सकता है, क्योंकि हम ऐसा कोई ट्रेड नहीं लेते हैं कि हमारा वन मंथ में टारगेट अचीव हो जाता है, कभी टू मंथ्स में ऐसा होता है, कभी कभी ऐसे भी होता है कि हमें बिल्कुल छह महीने के लिए भी होल्ड करके रखना पड़ता है, तो अब तो हमें डिविडेंड भी मिलता है, वो फायदा भी मिलता है, ठीक है ना। तो कंपनी को आपको इसी हिसाब से चूजना है, चूज करना है, एक अच्छी सी कंपनी हो और सही टाइम पे मिल जाए, उस टाइम पे पोजीशन बना लेना है और सही टाइम तक होल्ड करके चलेंगे। तीस परसेंट कैसे भी हो बन ही जाता है stock market में, इतना बड़ा इशू नहीं है। लेकिन हमारा मन में क्या होता है मालूम है, स्टॉक में जब बाइंग कर लेते हैं ना, जब दो चार दिन तक वहाँ पे इतना बड़ा रैली नहीं आता है, तब हमारा मन उदास हो जाता है कि यार मैंने तो बाई कर लिया लेकिन यहाँ पे फायदा देखने को मिल रहा नहीं मिल रहा है। हमें क्या चाहिए कि डेली डेली हमें प्रॉफिट चाहिए, लेकिन stock market में ऐसा होता नहीं है, ठीक है ना। अगर stock market में आप बने रहेंगे तो बहुत अच्छे पैसे बनेगा। अभी देखिए stock market में आज को छः सात महीने पहले अगर आप देखे होते जितना प्रॉफिट आपको नहीं मिला है, तो बिल्कुल अभी एक महीने के अंदर देखिए क्या जबरदस्त तरीके से तेजी आया, आपका पोर्टफोलियो में शानदार प्रॉफिट देखने को मिलता होगा, ठीक है ना। तो ये सारी चीज को सीखना है, stock market में सही ढंग से ट्रेड करना है और सही लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग करके निकल जाना है। इसी हिसाब से अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे जो नेक्स्ट टारगेट देखने को मिल रहा है, मेरे हिसाब से यहाँ पे 2423 तक टारगेट तक आप लेके चल सकते हैं। बिल्कुल यहाँ पे एक 13 टू 14 परसेंट का गेन है, बिल्कुल आपको बिल्कुल एक मंथ के अंदर आपका टारगेट अचीव करा के दे सकता है, ठीक है ना। जब 14 परसेंट की गेन हम बात कर रहे हैं, एक मंथ के अंदर आपका टारगेट अचीव करके दे रहा है तो बहुत बढ़िया है। 2423 आपका टारगेट रहेगा, ठीक है। तो इसी के साथ में अगर हम नेक्स्ट टारगेट के बारे में बात करेंगे, देखिए यहाँ पे नेक्स्ट टारगेट के बारे में जब बात कर रहे हैं तो नेक्स्ट टारगेट हो सकता है आपको एक साल भी लग सकता है, वो इतना इजीली इमीडिएटली आपको नहीं मिल सकता। ये नेक्स्ट टारगेट आपका जो रहेगा 3439, आपका जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा 3439 तक आप लेके चल सकते हैं। अगर आप यहाँ पे नेक्स्ट टारगेट तक का अगर आप देखते हैं तो कितना परसेंटेज का गेन है, यहाँ पे सीधा सीधा 60 परसेंटेज का गेन है फ्रेंड्स। मेरे हिसाब से अगर आपको एक साल से डेढ़ साल दो साल भी लग जाए ना तो भी कोई बुरा नहीं है, क्योंकि 60 परसेंटेज का गेन है। जब हम पोर्टफोलियो डबल की बात कर रहे हैं तो 30 परसेंट सी के हिसाब से अगर हम चलते हैं, 24 परसेंट सी के हिसाब से अगर अपना पोर्टफोलियो को ग्रो करते हैं तो तीन साल में हमारा पोर्टफोलियो डबल होता है। मेरे हिसाब से ये 60 परसेंट गेन बहुत बेहतरीन मौका है, जो कि आपको डेढ़ से दो साल के डेढ़ डेढ़ साल के अंदर मुझे लगता है मैक्सिमम यहाँ पे रिकवरी आपका आ सकता है।
3439 तक आपको लेके चलना है सेकंड टारगेट के लिए। लेकिन आपको क्या करना है, किसी भी स्टॉक में ना तीन परसेंट से ज़्यादा होल्डिंग नहीं देना है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा मुझे मैसेज आता है, मुझे भी बड़ा दुख होता है, क्योंकि सर मैंने एक ही स्टॉक में मैंने पचपन लाख रुपए लगा दिया, सर मैंने एक ही स्टॉक में तीस लाख रुपए लगा दिया, और पोर्टफोलियो का साइज क्या है, जो पचपन लाख रुपए लगाया उसका साठ लाख का पोर्टफोलियो है, जो तीस लाख का इन्वेस्टमेंट किया एक ही स्टॉक में तो उसका भी वही तीस पैंतीस लाख का इन्वेस्टमेंट है। ऐसा अगर करेंगे तो फ्रेंड stock market में पैसा नहीं बनेगा। इतना बड़ा रिस्क लेने की जरूरत नहीं है। stock market में कोई अपॉर्चुनिटी की कमी नहीं है, अपॉर्चुनिटी बहुत सारा अपॉर्चुनिटी अभी भी है, इस लेवल पर भी बहुत सारा स्टॉक में अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि मार्केट हमेशा रोटेशन होता है, सेक्टर रोटेशन वाइज चलता है, ठीक है ना। तो आपको उसी हिसाब से चलना है। जो सेक्टर अभी तेजी में है, आपका प्रॉफिट आ रहा है, तो वहां पे प्रॉफिट करके निकल जाना चाहिए। और जहां पे स्टॉक थोड़ा सा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है लेकिन नीचे मिल रहा है, तो उस स्टॉक में पोजीशन बना के चलना चाहिए फ्रेंड्स। मेरे हिसाब से इसी हिसाब से अगर आप काम करेंगे तो बहुत अच्छा पैसा बनेगा फ्रेंड्स, ठीक है। लेकिन आपको जो भी करना है आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ के करना है, वहीं से सलाह लेके करना है। यहाँ पे तो मेरे हिसाब से आपको सीख के stock market में ट्रेड करना चाहिए, तभी आपका पैसे बहुत ज़बरदस्त तरीके से बन सकता है। यहाँ पे अगर कुछ आपको डाउट है तो मेरे साथ में व्हाट्सअप में जरूर कनेक्ट में आ सकते हैं। उसके साथ में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ये सारे वीडियो आपके लिए अलग-अलग बनाए हुए हैं, ये सारे वीडियो देख के भी आप stock market में बहुत अच्छे से सीख के पोर्टफोलियो डेवलप कर सकते हैं, ठीक है ना। अभी तक वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। आपका एक लाइक मेरा मोटिवेशन बिल्ड करता है एक बढ़िया सा वीडियो बनाने के लिए, ठीक है ना। उसके साथ में अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं तो बिल्कुल जुड़ सकते हैं। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नए वीडियो के साथ में। जय हिंद, जय भारत।